जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर हम ये देखने वाले हैं कि किस तरीके से python की जो हमने इंस्टॉलेशन की थी उसको आगे कैसे मूव करना है। आज मैं आपको environments का कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूँ और बड़ा इंटरेक्टिव वे में चलने वाले हैं। आपने अभी तक ऐसी एफिशिएंट, मैं सीधी बात बोलूंगा, लर्निंग नहीं देखी होगी जो आप तीन दिन के अंदर python को सीखने वाले हैं। और इन तीन दिनों के अंदर अगर आप मेरे कहने पे जितनी मैं वीडियोस, लेक्चर्स या जितने भी आपको असाइनमेंट्स देता हूँ वो करते जाएंगे तो आप तीन दिन के अंदर python सीख लेंगे। ऑब्वियसली बहुत एक्सपर्ट नहीं होंगे, लेकिन आपको python की बेसिक कॉन्टेक्स्ट और सिंटैक्स की समझ आ जाएगी। सबसे पहला काम जो आज हमने करना है उसके ऊपर चलते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आप लोगों के साथ शेयर करता हूं और फिर इसको बारी बारी देखते हैं कि क्या हम करने वाले हैं। ये मेरी स्क्रीन आपके साथ शेयर हो रही है। यहाँ पे आज का जो हमारा पहला काम है वो है conda environments का। जो हमने कल एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया था जिसका नाम था मिनी conda, वो क्यों जरूरी है उसकी रीजन आज आपको बताने लगा हूं। हमने python भी इंस्टॉल किया था and there are many other software जो हमने इंस्टॉल किए थे। अक्सर औकात मैं अपने कोर्स में इस लेक्चर को लेके आता होता हूँ अठारह से बीस लेक्चर्स के बाद, बट फ्रॉम now onwards क्यों मैं स्टार्ट में आपको बता रहा हूँ ताकि आपकी आदत में शुमार हो जाए कि आपने conda environments के साथ खेलना है और इसको use करना। कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है conda, ये जैसे है ना conda है ना, उसी तरीके से python था वो, तो इसको उन्होंने conda कह दिया। समझ रहे हैं बात, सांपों के नामों पे उन्होंने रखी हुई हैं चीजें। So it's not a big deal, नाम मुश्किल है लेकिन काम बहुत आसान है। क्वेश्चन मेरा आपसे, conda या conda environments या कंटेनर्स होते क्या हैं? ये क्या चीज है सामने बनी हुई? चले मैं पहली चीज आपके सामने शो करता हूं। हम इसको क्या बोलते हैं? ये कमरा है, इस कमरे को क्या बोला जाता है? आप में से कोई बताएगा चैट के अंदर? इस कमरे को अक्सर औकात हम क्या बोलते हैं? चलो जिनको नहीं पता वो मुझे ये बताएंगे कि इस कमरे को क्या बोला जाता है जिसके अंदर एक बेड पड़ा होता है, बेडरूम, ठीक है। इस कमरे को क्या बोला जाता है जिसमें खाने पीने की चीजें पड़ी होती हैं और पैन्स वगैरह लटकाए होते हैं, किचन, ठीक है। अब इन तीनों को अगर हम गौर से देखें तो पहले को बोला जाता है लिविंग रूम, कॉन्सेप्ट समझिएगा, बहुत ही इजी करके समझा रहा हूं। दूसरे को बोला जाता है बेडरूम, तीसरे को बोला जाता है किचन। अब आप अगर गौर करें इन तीनों जगहों पे हर एक स्पेसिफिक रूम के टूल्स स्पेसिफिक हैं, यानी कि अगर मैं लिविंग रूम की बात करूं तो वहां पे हमारे पास सोफा पड़ा होता है या चेयर्स पड़ी होती हैं, टीवी पड़ा हो सकता है, लैंप शैम्प लगे होते हैं और कोई मेहमान आ जाए तो हो सकता है वो भी वहां पे हमारे साथ बैठ के गपशप लगाएं। अक्सर औकात ये वो कमरा होता है जहां पे बैठ के मूंगफली भी खाई जाती है और साथ में शादी की मूवीज देखी जाती है।
शादी की नहीं, चलो सास बहू के ड्रामे देख के, वो याद है ना हमारे खाना लेट हो जाता है अक्सर औकात अम्मी ड्रामे देख रही होती हैं, तो ये वो कमरा होता है, ठीक है। I am just giving small example. और ये अक्सर औकात वो भी कमरा होता है जहां पे सुबह को उठ के सहरी की जाती है या शाम को इफ्तारी होती है। यूजुअली ऐसे ही होता है ना लिविंग रूम में हमारे देसी बंदों के, ऑब्वियसली। अच्छा, बेडरूम क्या होता है? बेडरूम के अंदर हमारे पास बेड होता है और सोने की जगह होती है और हमारे पास सुकून लेने की जगह होती है। मीन्स टू से कि हम चीजें छोड़ के वहां पे आते हैं बेडरूम के अंदर, रात को नींद पूरी करते हैं। फिर हमारे पास किचन आ जाता है। किचन के अंदर हमारे पास पैन्स होते हैं, प्लेट्स होती हैं, कटोरियां होती हैं, प्याज या बाकी चीजों रखने के लिए हमारे पास टोकरी वगैरह होती है, एक विंडो होती है, चूल्हा होता है। चूल्हे के ऊपर अक्सर औकात आपका वो भी लगा होता है, क्या बोलते हैं उसके यार, हीट सिंक बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसके, जो भी बोलते हैं वो लगा होता है, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं, अगर आप लिविंग रूम में हैं तो हो सकता है कि लिविंग रूम के अंदर बैठ के आप अपने पैन के अंदर खाना बनाने लग जाएं? नहीं होता, अक्सर औकात घरों में नहीं होता, वरना लिविंग रूम के अंदर सारी मिर्चों की स्मेल फैल जाती है। And there are many other things. हर एक कमरे का टूल अलग है, हर एक कमरे के अंदर जो चीजें पड़ी हैं वो अलग हैं, और हर एक कमरे की अपनी खासियत है। अगर लिविंग रूम किसी चीज का नाम है, इसका मतलब वहां पे बैठना है हमने अपनी, हो सकता है टीवी वहां पे पड़ा हो, खबरें सुननी है, कोई क्रिकेट मैच देखना है, समथिंग लाइक that. Bedroom क्या होता है? जिसके अंदर बेड पड़ा होता है। किचन क्या होता है? जिसके अंदर बाकी चीजें पड़ी होती हैं। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट नहीं भी देखे तो आप सिर्फ ऑब्जर्व करें इन चीजों को। आप मुझे बताएं, किचन के जो टूल्स हैं वो बेडरूम में अगर आ जाएं तो वहां पे गंद नहीं मच जाएगा? उसको बोलते हैं एरर्स या कॉन्फ्लिक्ट, यानी कि बेड बोलेगा भाई ये मेरा कमरा है, मैंने यहाँ पे रहना, चूल्हा यहाँ से उठाओ या चूल्हे को रखो या मुझे रखो। इसको बोलते हैं कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, कंसेप्ट याद रखिएगा। फिर हमारे पास लिविंग रूम के अंदर पड़ा हुआ है सोफा। आप सोफे के साथ प्याज वाली टोकरियां ला के रख दें तो सोफे ने नाराज नहीं हो जाना कि प्याज वाली टोकरियां उठाओ भाई, इनका इनको किचन में रख के आओ। सोफा नाराज होना हो, आपकी मम्मा ने जरूर नाराज हो जाना है, अक्सर होता है ना ऐसा। अब इस चीज को समझिएगा, अगर किचन के अंदर जो पैन पड़ा है वो एक टूल या एक सॉफ्टवेयर हो जिसका एक स्पेसिफिक वर्जन है। वर्जन क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल आपका उस सॉफ्टवेयर की एक स्पेसिफिक डेट को वो रिलीज किया गया था। मतलब अगर 2022 में कोई सॉफ्टवेयर रिलीज हुआ है, हमने वो इंस्टॉल करना है, किचन में करना है, तो यहाँ पे 2022 से रिलेटेड ही सारी चीजें होनी चाहिए, ठीक है। तो हमारा 2022 वाला सॉफ्टवेयर वहां पे जाएगा। हम कहते हैं कि यार हम 2023 में फिर रहे हैं, तो बेडरूम वाले एक इन्वायरमेंट या एक रूम के अंदर वो सारे सॉफ्टवेयर 2023 वाले आ जाएंगे, 24 आएगा तो लिविंग रूम में चले जाएंगे। इसी तरीके से जो मैंने टर्म पहले यूज की conda environment, environment होता है एक कमरा। क्या होता है? एक कमरा। कमरे के अंदर स्पेसिफिक किस्म के सॉफ्टवेयर्स होंगे, ठीक है, टूल्स होंगे सॉफ्टवेयर्स, टूल्स होंगे लाइब्रेरीज। लाइब्रेरीज क्या होते हैं उसके बारे में भी हम देखेंगे, बट आप सॉफ्टवेयर को माइंड में रखें। अब समझ आ गई है, हर एक इन्वायरमेंट का मतलब है उससे रिलेटेड टूल्स उसमें होने चाहिए। आपको बड़ी इजी मिसाल देता हूं। अगर एक इन्वायरमेंट का आप नाम, बाय the way ये जो लिविंग रूम नाम रखा है ये हमने रखा है।
आप इसको कुछ और भी बोल सकते हैं। मैं कहता हूँ रूम नंबर वन। अगर मैं रियल एस्टेट में होता है, मैं इसको कहता हूँ एक room number one, room number two, room number three, something like that. तो मैं अपना नाम रख देता हूँ। चलो मैं लिविंग रूम को कमरा बोल देता हूँ, इसको बोल देता हूँ सोने वाली जगह, इसको बोल देता हूँ किचन या पकाने वाली जगह। So it's up to me कि मैं इनका नाम भी रख सकता हूँ। इसी तरीके से अब मैंने पहले environment का अगर नाम रखना है मशीन लर्निंग, दूसरे का रखना है डीप लर्निंग, क्योंकि ये बेसिक ऑब्जेक्टिव्स है ना हमारे इस कोर्स के। तीसरे का नाम है AI ऐप्स। तो क्या होगा, इस एक टास्क से रिलेटेड जितने सॉफ्टवेयर्स होंगे वो सारे इस एक कमरे के अंदर आएंगे, यानी कि पाइथन 3.9 वर्जन, पांडास जो लाइब्रेरी है which we are going to learn इंशाल्लाह 2.0, NumPy 1.21.1, scikit-learn, something like that. तो आप मशीन लर्निंग के अंदर स्पेसिफिक वर्जन आप रखेंगे ताकि वो आपस में लड़े नहीं, ठीक है। फिर आप डीप लर्निंग में अगर जाते हैं तो अगर आपके पास पाइथन 3.7 चाहिए तो जो पुराने environment में था वो तो 3.9 था, आपको चाहिए 7। अगर इसी के अंदर आप डीप लर्निंग करने लगेंगे तो 3.7 और 3.9 ने आपस में लड़ पड़ना है, या तो इसको रखो या मुझे रखो, ठीक है। उनकी लड़ाई लड़ाई माफ करो, अल्लाह का घर साफ करो, वो काम हमने करवाना है यहाँ पे। और उसका बेस्ट वे है कंटेनराइजेशन या environment banana, conda environments, ठीक है। अगली चीज, अब AI ऐप्स बनानी है तो स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर्स उसके लिए होते हैं, लाइक स्ट्रीमलिट या इस तरह के बाकी सॉफ्टवेयर्स या लाइब्रेरीज। तो हम क्या करते हैं, उससे रिलेटेड चीजें एक में रखते हैं। इससे क्या होता है, इससे आप टाइडी चीजों को रखते हैं, यानी कि आप साफ सुथरे तरीके से कोडिंग कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप, एक मैं मिसाल देता हूं, आप environments नहीं बनाते, हमने कल पाइथन का कौन सा वर्जन इंस्टॉल किया था, आप में से किसी को पता है? कोई बता सकता है कौन सा वर्जन हमने इंस्टॉल किया था लास्ट लेक्चर में? 3.11.1, ठीक है। और अगर मुझे चाहिए 3.9, तो क्या मैं दोनों environments के बगैर इंस्टॉल कर सकता हूं एक ही पीसी में? नहीं, लड़ पड़ने हैं वो, ठीक है। इस वजह से हमें environments बनाने पड़ेंगे। environments बना के उनके अंदर जो स्पेसिफिक पाइथन का वर्जन या डिफरेंट चीजों का वर्जन हमें चाहिए वो हम सेट करेंगे और इंस्टॉलेशन भी उसी तरीके से करेंगे। यहां तक बात समझ आ गई आपको? अब हमने क्या करना है, एक और चीज, conda अपने आप में एक लैंग्वेज है, छोटी सी छोटी सी लैंग्वेज है, मतलब लैंग्वेज ना कहें commands कह लें इसकी। conda एक सॉफ्टवेयर है जिसको चलाने के लिए, इसके साथ बोलने के लिए हमें उसकी जुबान में बात करनी पड़ती है, ठीक है। तो वो मैं आपको बताता हूं कैसे करते हैं। और आप अगर अभी गूगल में जाएं और वहां पे लिखें conda चीट शीट, बूटियां भी आपको ऑनलाइन मिल जाती हैं बाय the way, जो अगर आप गिटहब की रेपोजिटरी जो मैंने आपको बताई है वो देखी हो तो उसके अंदर मैंने सारी चीजें अपलोड की हुई हैं। बट conda चीट शीट अगर आप गूगल पे लिखें, आपके पास पहली एक चीट शीट आ जानी है और उसको use करना मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। प्लीज सर्च कीजिएगा conda चीट शीट को and then we are going to see it together कि किस तरीके से ये काम करती है।
जैसे आप इसको देख रहे हैं तो मैं अपनी स्क्रीन दोबारा से आपके साथ शेयर करता हूँ। conda चीट शीट आपने कैसे निकालनी है। बाय द वे आपने ये सारे काम कर लिए हैं इंस्टॉलेशन के और गिटहब की आईडीज वगैरह बनाने के जो कल मैंने टास्क दिया था। अगर आपने नहीं किए तो आप मेरे से दो कदम पीछे चल रहे हैं और आज आपने छह कदम पीछे हो जाना क्योंकि मेरी स्पीड थोड़ी बढ़ने वाली है और अच्छी खासी बढ़ने वाली है, ठीक है। सो आपने ये सारी आईडीज कल वाले लेक्चर्स की जो मैंने आपको बोला था, जो सॉफ्टवेयर बोला था, वो आपने बनाने थे। जिसने नहीं बनाए तुसी जानो तो ਤੁਹਾਡਾ काम, मेरा काम है बताना। ओके जी, अब मैंने क्या करना है, मैंने आपको आज conda चीट शीट से हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जनाब हम जाते हैं गूगल पे, जो मैंने आपको बताया conda चीट शीट, यहाँ पे मैं जाता हूँ conda चीट शीट पे पहली ही आपको पीडीएफ में मिल जानी है, ठीक है। ये आपके पास इस तरीके से मिल जाएगी। अब मेरे से कोई ना मांगे कि ये मुझे भेज दें, इसी वजह से मैं आपको रिसोर्स बता रहा हूँ, सीधी मछली पकड़ना दिखा रहा हूँ, ताकि आप मेरे पे डिपेंडेंट ना रहें कि आप हमें चीट शीट नहीं भेज रहे। बाय द वे ये मैं अपलोड करके आपको लिंक भी इसका भेज दूंगा। अगर आप कहते हैं तो अभी भी लिंक आपको भेजा जा सकता है, because then you have to work on this. ये conda चीट शीट का मैंने यूट्यूब पर लिंक भेज दिया, अदरवाइज गूगल से आप देख सकते हैं। अच्छा, ये तो होगी सारी चीजें। अब जो मैं टास्क यहाँ पे खुद से परफॉर्म करूंगा, आपने उसको वेरीफाई करते जाना है conda चीट शीट में, राइट जी। मैं इसको मिनिमाइज करता हूँ फॉर नाउ। अब मैंने क्या करना है, सबसे पहला काम, सबसे पहला काम मैंने क्या करना है, मैंने यहाँ पे जाना है, जो मैंने मिनी conda इंस्टॉल किया हुआ था, जो मैंने कल आपको बताया कहाँ से मैंने इंस्टॉल किया था, मैंने यहाँ पे जाके लिखा था मिनी conda और मेरे पास ये पहली वेबसाइट ओपन हो गई थी। मैंने इस वेबसाइट पे जाके यहाँ से 64 बिट का मिनी conda अपने पास डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लिया था। कल की बात है, ये पुरानी बात हो गई है। अब हमने क्या करना है, मैंने यहाँ पे लिखना है मिनी और सॉरी anaconda या मिनी conda, एना भी लिख दें तो वहां पे जाके। अच्छा, अब अगर आपके पास विंडोज पीसी है तो आपका मिनी conda एक टर्मिनल की तरह सेपरेट सॉफ्टवेयर में ओपन होगा, लाइक दिस वन, जो मैंने यहाँ पे सर्च बार में लिखा है एना, या आप मिनी भी लिख सकते हैं, बाय द वे मिनी conda भी लिखेंगे ना तो anaconda आपके पास आ जाएगा। अब इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये ओपन हो जाएगा। अब मैंने ये मिनी conda ओपन कर लिया यहाँ पे, ठीक है, मिनी conda मैंने ओपन कर लिया। अब मैं क्या करता हूं, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूं पहले तो, ताकि आप लोग परेशान ना हो कि क्या चल रहा है। अब आप चेक करें कि जैसे मैंने इसे ओपन किया, बेस एक पहले से बना हुआ है, यहाँ पे बेस आ गया मेरे पास।
बेस का मतलब क्या है? अब मैं आपको कमरों की बात बता रहा था ना, ये आप अपने घर के अंदर दाखिल हो गए हैं। ये पहला जाते ही जो दरवाजा आपने ओपन किया, ये घर के अंदर दाखिल हो गए हैं, ठीक है। अब हमने देखना है घर में कमरे कितने हैं। अब आप एक मिस्त्री की तरह सोचेंगे, मजदूर की तरह सोचेंगे, एक आर्किटेक्ट की तरह सोचेंगे, चलो एक फैंसी वर्ड सिविल इंजीनियर की तरह सोचेंगे, you know what I mean, burgers. By the way यहां पे अब हमने कैसे देखना, हमने लिखना है conda, conda सॉफ्टवेयर का नाम है, वो बुलाया, मैंने डाली स्पेस। स्पेस डालने के बाद मैं इससे पूछूंगा ENV यानी कि environment स्पेस LIST। इसका मतलब यह है कि conda भाई मुझे बताओ तो सही कितने कमरे हैं हमारे पास। एंटर, हमारी प्रोग्रामिंग स्टार्ट हो गई यहां से। वो कहता है यार कुछ भी नहीं है, अभी चार दीवारी करके आप लोगों ने सिर्फ बेस बनाई हुई है। समझ रहे हैं बात? अब आपने इस महल को खुद तैयार करना है, यानी कि आपने सॉफ्टवेयर खुद से इंस्टॉल करने हैं, राइट जी। यहां तक क्लियर होगी बात? अब इसी मिनी conda के अंदर अगर आपने नया conda environment बनाना है, मतलब नया कमरा बनाना है, then what you need to do is, ये जो मैं लिखूंगा आपने conda शीट से कंफर्म करते जाना है। मैं वहीं से, मुझे याद है चीजें तो मैं वहीं से देख के लिख रहा हूं। बाय द वे मैंने एक नया environment क्रिएट करना है, तो आप चीट शीट में जाके देखें कि how to create a new environment, तो आप देखेंगे यहां पे इसने बताया हुआ है कि environment क्रिएट कैसे करना है, क्रिएट एन environment और then install inside many other things, ठीक है। अदरवाइज अगर आप पोई डॉट कॉम के ऊपर जाते हैं या चैट जीपीटी के ऊपर जाते हैं, वो भी आप वहां से भी पूछ सकते हैं कि how to create an environment in conda, something like that. But conda cheat sheet आपके पास है। मैं डायरेक्टली लिखता हूं conda create minus minus name, मैंने बोला conda स्पेस क्रिएट कर दो, यानी कि बना दो, स्पेस माइनस माइनस नेम। क्या बनाना है? नेम का एक environment बनाना है जिसका नाम हो, फॉर एग्जांपल मैं यहां पे रखता हूं python अंडरस्कोर एम एल, यानी कि Python machine learning, Python machine learning मैंने ये लिख दिया जी। यहां तक क्लियर होगी बात? अब हम चीट शीट में भी देखते हैं, आप चेक करें, उन्होंने भी ये लिखा conda create minus minus name और साथ में लिख दिया पी वाई थ्री फाइव उन्होंने लिखा है। या मैं इसको डायरेक्टली लिख देता हूं, बल्कि एम एल ही रखते हैं ताकि ये काम में भी आए बाद में। अब मैंने ये ऐसे लिख के क्या किया, एक कमरा बना लिया जिसका नाम है, मैंने एंटर मारा तो वो अब क्रिएट कर देगा, ठीक है। अब ये मेरे से पूछ रहा है सच में आपने बनाना है, तो या तो आप यहाँ पे वाई लिख के एंटर लगा देंगे, कोई मसला नहीं है, अगर आपको ये सारा कुछ पढ़ना है तो पढ़ लें, नहीं पढ़ना तो कोई इशू नहीं है। आप या तो वाई लिख के एंटर मार देंगे या आप डायरेक्ट एंटर मार देंगे, एंटर जिसे बोलते हैं, क्योंकि इसके साइडों पे स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं। आप एंटर मारेंगे, ये वही है यार, I agree होता है ना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के दौरान, I agree. तो मैं यहाँ पे एंटर मारता हूँ तो क्या होगा, ये मेरे पास इसका एनवायरनमेंट बन जाएगा। वाई लिख के एंटर मारना, सॉरी वैसे नहीं चल रहा एंटर। सो वाई लिख के मैंने लिख के एंटर मारा तो मेरे पास ये एनवायरनमेंट बन गया। अब मैं क्या करता हूँ, दोबारा से मैं स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाता हूँ थोड़ा सा, इसको मैं दोबारा से पूछता हूँ, conda भाई show me environment list, conda env list मैंने लिखा। अब वो मुझे क्या कहेगा, आप चेक करें, गौर करें, उसने मुझे बताया कि एक बेस एनवायरनमेंट है और एक है पाइथन मशीन लर्निंग का एनवायरनमेंट, यानी कि एक कमरा आपने बना लिया। सही है, समझ आ गई बात की? अब आपको कैसे पता चलेगा, आप एक गेम के करेक्टर हैं। अब आपने क्या करना है, आप अगर घर में एंटर हुए हैं ना तो आप बेस फ्लोर पे हैं, अभी अभी कमरे में नहीं गए, तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप इस वक्त कहाँ पे हैं, कमरे में या बेस फ्लोर पे? क्योंकि कंप्यूटर है ना, कंप्यूटर के साथ बातें तो करनी है ना। उसके लिए ये जहां पे एस्टेरिक होगा ना, ये वाला स्टार, एस्टेरिक इसे बोलते हैं, वो आपकी करंट पोजीशन है। या आप यहां पे देख लें बेस लिखा आ रहा है तो इसका मतलब आप अभी बेस में हैं। ठीक है, समझ आ गई? अब हम चलते हैं जनाब, मैं चाहता हूं बेस से निकल के मैं पाइथन एमएल के अंदर चला जाऊं, तो मैं क्या लिखूंगा, पाइथन एमएल के अंदर जाने के लिए मैं यहां पे लिखूंगा conda space activate, activate python underscore ML, यानी कि conda भाई activate कर दो python अंडरस्कोर एमएल को। बाय the way ये जो मैं स्पेसेस दे रहा हूं ना, ये जरूर याद रखनी, conda स्पेस और activate स्पेस, अदरवाइज आपका काम नहीं होगा। इसी वजह से वो 11 घंटे की वीडियो जो मैंने आपको प्री रिक्विजिट के तौर पे दी थी, I am damn sure कि हम पाकिस्तानी हैं तो किसी ने नहीं देखी, इस वजह से मैं बड़ी बेसिक से जा रहा हूँ, लेकिन गलत बात है, जिन्होंने देखी है उनको बच्चों वाली चीजें ये लग रही होंगी, लेकिन वो साथ में प्रैक्टिस भी कर रहे होंगे। तो मैं activate करके ये लिखता हूँ और मैं बाद में एंटर दबाता हूँ। मुझे क्यों लग रहा है ये स्टक हो गया यहाँ पे, नहीं चल रहा है। तो अब आप चेक करें कि मैं कहाँ पे चला गया हूँ जनाब, एमएल के अंदर। यानी कि अगर आप गौर करें, अगर मैं दोबारा से यहाँ पे कोई चीज लिखूं conda environment लिस्ट, तो ये मेरे पास आ जाएगा, मैं एमएल के अंदर आ गया। अब एक चीज याद रखनी है आपने, environments का जब भी नाम लिखना है स्मॉल लेटर्स में लिखना है।
और विदाउट स्पेस लिखना है, जहां पे स्पेस का दिल करे अंडरस्कोर डाल दें। कभी भी ना स्पेस देनी है नाम के अंदर, ना ही आपने कोई माइनस प्लस का निशान लगाना है, अंडरस्कोर स्पेस के तौर पे यूज कर लें आप, ठीक है। कैपिटल लेटर कभी ना लिखें। और मेरी आदत है मैं अक्सर औकात नंबर्स भी नहीं लिखता, but numbers you can use at not at the beginning, ठीक है। तो ये मेरे पास एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया। अब हम चेक करना चाहते हैं कि ये वो वाला कमरा है पाइथन मशीन लर्निंग का। अब हम देखते हैं कि इस कमरे के अंदर क्या क्या पड़ा है। हमने कुछ रखा है अभी तक? नहीं ना रखा। चलो चेक करते हैं कि क्या क्या पड़ा है। हम कहते हैं conda भाई, conda space list, conda list मुझे दो जो जो तुम्हारे पास पड़ा है। एंटर करो आप, उसने आपको कहना है कुछ भी नहीं पड़ा। मैंने यहां पे कमांड लिखी है by the way, conda space list, ये मैंने लिखा है, ठीक है। तो ये आंसर आ गया है, नेम है, वर्जन है, बिल्ड है, चैनल, तो नीचे कुछ भी नहीं पड़ा हुआ, खाली है सब, ठीक है। अब मैं आपको एक तरीका बताने लगा हूं एनवायरनमेंट क्रिएट करते हुए उसके अंदर कुछ रखने का, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर मैं इसी कमरे के अंदर कोई चीज नहीं लाना चाहता हूं, इंस्टॉल करना चाहता हूं, तो मैं यहां पे ऐसे कर सकता हूं, conda स्पेस इंस्टॉल python. अगर मैं इतना भी लिखूंगा ना तो python इंस्टॉल हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। बट मैं क्या करना चाहता हूं, मैं लिखता हूं python is equal to 3.9, तो ये इसका वर्जन मैंने बता दिया कि 3.9 वाला मुझे चाहिए। अगर मैं सिर्फ python लिखता हूं तो यहाँ पे python भी इंस्टॉल हो जाएगा। मैं एंटर करता हूं, अब ये ढूंढेगा कि कहाँ पे पड़ा है सॉफ्टवेयर ये, and it takes a little bit of time. मेरे पास स्पीड अच्छी है तो उसने कहा हाँ जी हमें मिल गया ये सॉफ्टवेयर, और ये इसके साथ पिप भी आ रहा है, सेटअप टूल्स भी आ रहा है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। आपने सिर्फ वाई दबा के एंटर करें and it will be working like this. तो ऐसे आपका ये python उस एनवायरनमेंट में इंस्टॉल हो गया, ठीक है। हमने एक कमरा तैयार किया और उसके अंदर सॉफ्टवेयर डाल रहे हैं। अब हम दोबारा से देखते हैं conda स्पेस लिस्ट कि इसके अंदर क्या क्या पड़ा है। अच्छा, आपको क्या लगता है हमने सिर्फ python इंस्टॉल किया है, python के अलावा कुछ आ सकता है उसमें? Let's see, Python के अलावा ये बाकी चीजें भी आएंगी। रीजन बिहाइंड that, reason ये है, इन चीजों को बोला जाता है डिपेंडेंसीज, कि python ने जब चलना है तो उसको इन सब की जरूरत है। ये python के रिश्तेदार हैं, इसके बगैर python किसी काम का नहीं है।
ठीक है। और अक्सर औकात ये रिश्तेदार आपस में लड़के बैठ जाते हैं और पाइथन फिर चलता नहीं है, समझ आई? इसको बोलते हैं डिपेंडेंसीज, इनको बोलते हैं। ये लफ्ज आप बहुत दफा सुनेंगे कि डिपेंडेंसीज मिसिंग है, तो आप उसको भी इंस्टॉल करते हैं। बाय द वे, आपने पाइथन इंस्टॉल किया और आपके पास ये डिपेंडेंसीज आ गई साथ में, तो आपको समझ आ गई कि मेरे पाइथन मशीन लर्निंग के एनवायरनमेंट में एक सॉफ्टवेयर हो गया। ठीक है जी, यहां तक क्लियर हो गया कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे बनाना है। चलें, अब मैंने इस कमरे से बाहर जाना है, तो जब हम इस कमरे में आए थे तो हमने लिखा था conda activate space python underscore machine learning. अब हम लिखेंगे conda deactivate, बाहर जाने के लिए। आप अपने आप को एक गेमिंग का करेक्टर तसव्वुर करें, ठीक है जी, समझ आ गई बात की? ओके, अब हम बेस में आ गए हैं। हमने अब कमरा बनाते हुए पाइथन कैसे इंस्टॉल करना है उसी कमरे के अंदर, यानी कि कमरा बनाना बनाने के बाद अंदर चीजें नहीं डालनी हमने, एनवायरनमेंट बनाने के बाद हम कहते हैं पहले सेंटर में पाइथन रख दो, उसके इर्द गिर्द कमरा बना दो। उसके लिए हम क्या लिखते हैं, कौन जी सॉरी मेरी अब आवाज आ रही है? कब से बंद हुई है जी आवाज? अभी थोड़ी देर पहले बंद हुई, twenty second, okay it's fine. हम इस एनवायरनमेंट से बाहर आ गए, अब दोबारा से एनवायरनमेंट के अंदर जा रहे हैं, नया एनवायरनमेंट बनाएंगे, सेंटर में पाइथन रखेंगे, इर्द गिर्द उसका कमरा बना देंगे। उसके लिए हम लिखते हैं conda स्पेस क्रिएट, कमरा बना दो, माइनस माइनस नेम लिखते हैं आप, या इसकी शॉर्ट फॉर्म है माइनस एन, ठीक है। माइनस कौन सा होता है मैं आपको पहले बता दूं, ये बैक स्पेस और प्लस के साथ होता है, बैक स्पेस नहीं होती उसके साथ जो माइनस, माइनस एन लिखा। मैं कहता हूं यहाँ पे एनवायरनमेंट का नाम मैंने रखना है जनाब पाइथन अंडरस्कोर डी एल, यानी कि डीप लर्निंग, ये एनवायरनमेंट का नाम हो गया। लेकिन साथ में इसी के साथ बनाते वक्त ही अंदर मैंने पाइथन इंस्टॉल करना है, तो मैं अगेन पाइथन का वर्जन 3.11 इंस्टॉल करता हूं। समझ आ गई बात की?
समझ आ गई यहां तक? मैं एंटर मारने लगा हूं, ये मैंने एंटर मारा। अब environment भी बन जाना है। क्या होना है असल में, python सेंटर में रख के इर्द गिर्द मिस्त्रियों ने environment बना देना है, राइट? आसान। लो जनाब, ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया आगे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, conda env list देखते हैं कि कितने टोटल हमारे पास कमरे बन गए हैं। पहला है जी बेस, और हम इस वक्त कहाँ पे हैं, कहाँ पे हैं हम? ये ना कि वो घर बैठे हैं जी, बेस में है। और हमारे पास टोटल कितने कमरे बन चुके हैं? तीन, यानी कि तीन environments बन चुके हैं। है ना अपनी जुबान में सीखने का मजा? यही अंग्रेज सिखा रहे हैं, कहना था now we will create an environment, then we will write like conda create environment list, ਤੇ ਅੱਧਾ ਬੰਦਾ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਾ ਯਾਰ ਕੰਮ ਕਰ। So now you will learn in a better way. कमरों की समझ आ गई, environment की समझ आ गई, मिस्त्रियों की समझ आ गई। अगर हमने अब conda activate python underscore DL में जाना है तो हम इस तरीके से जाएंगे, एग्जैक्ट नाम लिखेंगे, एग्जैक्ट नाम, एंटर। लो जनाब, अब मैं दोबारा से conda env list लिखता हूं, तो हम किस environment में हैं जी इस वक्त? python underscore DL के अंदर। ठीक हो गया, समझ आ गई कि नहीं आई? आ रही है समझ? कोई औखा तो नहीं पढ़ा रहा ना मैं? औखा मीन्स मुश्किल। ओके, यहां से भी आपको पता चल जाएगा आप किस जगह पे हैं। अच्छा, अब हमने देखना है कि इस environment के अंदर कौन कौन सी चीजें हैं। अच्छा, मेरे पास इंटरनेट की स्पीड अच्छी खासी है, अगर आपके पास थोड़ा कम टाइम लग, टाइम ज्यादा लगता है डजेंट मैटर, आप मुझे सुनते जाएं साथ साथ। मैं एक चीज को चार चार दफा रिपीट इसी वजह से कर रहा हूं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे conda list space. अच्छा, मैं अगर स्पेस नहीं बोल रहा ना, इसका मतलब मैं जो पॉज ले रहा हूं वो स्पेस ही है। conda स्पेस लिस्ट या conda लिस्ट, ये हमारे पास सारी चीजें पड़ी हैं। अब आप खुद मुझे बताएं कि python का वर्जन इसमें कौन सा है। python का वर्जन कौन सा है जी हमारे पास इसमें? 3.11.4। मैंने 3.11 लिखा था, तो उसका जोन सा भी लेटेस्ट पड़ा होगा वो आपके पास इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, समझ आ गई? अब हम चलते हैं वापस conda डीएक्टिवेट करके। वो एक जोक मैं आपको सुनाता हूं और वो यहां पे अप्लाई करने वाले हैं। एक दफा ना टीवी चैनल चल रहा था, वहां पे एक शेफ आई, बड़ी उसने कोई अलग किस्म का ना कोई डिश बनानी थी, तो उसको किसी ने बोला ढक्कन उठाने से पहले कि आप explain तो करें आपने क्या बनाया। पता नहीं क्या उसने डिश का नाम लिया, कहती कि इसमें हमने थोड़ा सा ये डाला, थोड़ा सा ये डाला, आइए नाजरीन मिलके देखते हैं।
ढक्कन खोला, कहती ये पता नहीं क्या बन गया, आए दोबारा बना के देखते। सो नाउ इसमें थोड़ा सा ये डाला, थोड़ा सा ये डाला, ये पता नहीं क्या बन गया। अगर ऐसा कोई सीन हो तो आइए नाजरीन दोबारा बना के देखते हैं। उसका मतलब ये है how to remove a conda environment, किस तरीके से conda environment को रिमूव करना है। पहले तो हम देखेंगे conda env list करके कि कितने environment है। तीन environment है। अच्छा, बेस को आप कभी रिमूव नहीं कर सकते, बेस को रिमूव नहीं कर सकते क्योंकि conda जब इंस्टॉल करते हैं बेस का होना जरूरी। बेस का मतलब आप कुछ ना करें तो आपके पीसी में जो कुछ इंस्टॉल है, जो हमने मिनी conda से पहले इंस्टॉल किया था, कौन सा इसमें से रिमूव करें जी, डीएल या एमएल? चले हमें देखते हैं, इनी मिनी मिनी मो मी एमएल करते हैं, या एक और है पंजाबी दा डिकम डिकम डोया डो, ठीक है। एमएल वाला हम डिलीट करना चाहते हैं तो मैं क्या लिखूंगा यहाँ पे, conda स्पेस env, यानी कि conda भाई env को स्पेस रिमूव कर दो, ठीक है। वो कहेगा कौन सा env, फिर आपने बताना है जिसका नाम है python अंडरस्कोर ml, लेकिन आपने उस environment से बाहर आके रिमूव करना है, यानी कि बेस में आके। आप किसी कमरे के अंदर बैठे हुए हैं, अंदर बैठे कमरा ढा सकते हो तुसी, सिर ते नहीं बजनी इट्टां। सो आपने पहले उससे बाहर आना है, बाहर से जाके उसको धक्के मारने हैं दीवारों को। समझ आ गई बात की? बड़ी अच्छी एनालॉजी मैं आपको बता रहा हूं। मैं एंटर करता हूं, वो सोच रहा है, फिर वो रिमूव कर रहा है और उसने रिमूव कर दिया। conda लिस्ट करके दे, environment लिस्ट करके देखते हैं। लो जनाब, हमारे पास दो रह गए environment, ठीक है, समझ आ गई। अब मैं इसको भी रिमूव कर देता हूं, डीएल को भी। मैंने ये कैसे कर रहा हूं, मैं जो, ये जो एरो कीज होती है ना आपकी, ये बड़ी काम की होती हैं। आप अप एरो की दबाएंगे, पुरानी कमांड आपके पास आ जाएगी। ये देखें, अप एरो की दबाई, पुरानी कमांड आ गई। अब मैं उसमें डीएल लिख देता हूं सिर्फ, एंटर, मैंने वो भी रिमूव कर दिया, यानी कि दो कमरे बनाए से जो ही हटा देते। So this is how environments work, ठीक है, समझ आ गई है ਤੁਹਾਨੂੰ, समझ आ गई है? ओके, अब मैं एक यहाँ पे प्रोफेशनल environment बनाने लगा हूं which we are going to use, और आपने भी बनाना है, जिसका नाम है conda create minus n, इसको मैं कह देता हूं ml underscore env, यानी कि मशीन लर्निंग का environment, ठीक है, स्पेस, बल्कि इसको एंटर करके ऐसे बना लेते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसमें इंस्टॉल करते जाएंगे चीजें। ये हमने environment बना लिया। अब यहाँ पे हम conda activate M L underscore E N V, यानी कि मशीन लर्निंग का एनवायरनमेंट वो मैंने बनाया। अब इसमें मैं conda इंस्टॉल, अब एक और आपको कमाल की चीज बताने लगा हूं, इंस्टॉल python मैंने पूरे वाला इंस्टॉल करना है, ठीक है। अब कुछ चैनल्स होते हैं, चैनल्स क्या होते हैं, जैसे आप घर में बैठे हैं और आपका दिल कर रहा है एक पिज्जा खाने को, ठीक है, आप ये तो नहीं करते कि फोन उठाया और सिर्फ पिज्जा मंगवा लिया, आप क्या करते हैं, चैनल तलाश करते हैं कि कहां से कौन सा पिज्जा अवेलेबल है, जिन्हों से पिज्जा गई है वो कहां से अवेलेबल है। तो चैनल का मतलब है जहां पे लोगों ने ऑनलाइन सॉफ्टवेयर रखे हैं, आप वहां से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर रहे हैं, उनको बोलते हैं चैनल्स, ठीक है। तो उसको कैसे लिखते हैं, हम लिखते हैं conda इंस्टॉल माइनस सी, यानी कि चैनल स्पेस, वो कोई भी हो सकता है, एक बड़ा मशहूर है conda फोर्ज के नाम से, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ लिखा आ जाए परेशान नहीं होना, ये ऑनलाइन रेपोजिटरीज हैं। लिख दिया, इसके बाद जो इंस्टॉल करनी चीज वो लिख दें, python लिख दिया मैंने, सही है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं conda इंस्टॉल कर रहा हूं इस चैनल से python को, एंड then वो जो बीच में एक पूछता है ना do you agree yes और नो, मैं कहता हूं यार माइनस वाई, तू जो भी कहेंगे तेरे ते यकीन है, जा ढोला तेरे ते छड़ियां। लो जनाब, इसने अब माइनस वाई का लगाने का मकसद ये होगा कि ये डायरेक्टली आपका python जो है उसे डाउनलोड कर लेगा। अच्छा, अक्सर औकात ये जब आप चैनल वगैरह स्पेसिफाई कर देते हैं तो एरर्स आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। So you don't need to worry about that. यहां तक किसी को कोई समझ आई है? यकीन माने जितना हो सक रहा है मैं आसान करके आपको समझा रहा हूं, और आप देखें मैंने कोई यस वेस नहीं दबाया, सब कुछ ओके हो रहा है, ठीक है। ये वही हिसाब है conda की एबीसी है ये। बाय the way कल परसों तक आपको data science की एक एबीसी मिल जाएगी, हमने एक अंग्रेज से गवाई है, वो उसने बाकायदा रैप रैप सीन करके गाई है, तो वो आपको सुनाई भी जाएगी और आप आप खुश होंगे देख के कि ऐसे काम भी पॉसिबल हैं, ठीक है। यहां तक समझ आ गई जी। अब हमारे पास python इसके अंदर इंस्टॉल हो गया, ठीक है, ओके हो गया, क्लियर है conda environment, कोई मसला मसाइल। अब आपका काम क्या है, आपने ये जितनी चीट शीट है ना, ये इसका फंक्शन है कि क्या ये परफॉर्म करेगा और ये कमांड है, ठीक है। आपने इन चीजों को चला के देखना है कि ये क्या क्या है।
ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀ हो जाएगा, करप्ट हो जाएगा मिनी conda, आप दोबारा से इंस्टॉल कर लेना, कोई इशू नहीं है, कोई तोड़ने नहीं वाले आप अपना सिस्टम, ठीक है। मैक्सिमम आपने प्रैक्टिस करके और उनके रिजल्ट्स और बाकी चीजें अपने पास स्क्रीनशॉट लेके सेव रखनी है। और आज आपको एक टूल बताने वाला हूं माइक्रोसॉफ्ट का, वन नोट। अगर आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं अपने पास, then it's one of the best tools to create notes, digital notebook बनाने के लिए, ठीक है। वन नोट माइक्रोसॉफ्ट का, अगर आपको ये नहीं पसंद तो वाइट नहीं, वाइट बोर्ड नहीं मैं पसंद करता, गूगल डॉक, उसके ऊपर आप अपना ऑनलाइन गूगल डॉक्स के ऊपर जाके फ्री में, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड होता है ना, उसके अंदर आप अपने स्क्रीनशॉट लेके कमांड्स और बाकी चीजें सेव कर सकते हैं। ये क्यों करना है और डिजिटल ही क्यों करना है आपने? ज्यादा बात अपनी नोटबुक बनाते जाए मेरे साथ, उसका फायदा ये जिंदगी में कभी कहीं पे फंसे ना आप, तो आपको यहीं से सोल्यूशन मिल जाएगा। और ये conda environments बिलीव मी इतने इंपॉर्टेंट है ना, आप खुद देखेंगे, और इसी वजह से मैंने इसको स्टार्ट में आपको बताया। सो, अगर किसी कमांड की नहीं समझ आती, पंगे लें उसके साथ और उसको समझने की कोशिश करें। अब एक तरीकाकार क्या है? तरीकाकार ये है कि अगर यहाँ पे लिखा आ रहा है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि आपको इस चीज की समझ नहीं आ रही कि ये क्या चीज है, ठीक है, तो कम से कम ना गूगल कीजिएगा कि save environment to a text file. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो एनवायरनमेंट किसी ने बहुत मेहनत से बनाया है ना, वो सेव करके अपने यारों दोस्तों को भेज सकता है कि ये लो पकड़ो, ये एनवायरनमेंट है, डायरेक्टली इससे एनवायरनमेंट बना लो, जितने सॉफ्टवेयर होंगे ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएंगे उसके अंदर, ठीक है। सो इस तरह की काफी चीजें इसमें। दिस वाज अबाउट आपका जनाब इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर जिसका नाम है क्या, मिनी conda, ठीक है। अब यहाँ पे एक छोटी सी असाइनमेंट आपको मिलती है, वो ये है कि इंपॉर्टेंट python की लाइब्रेरीज कौन कौन सी हैं, ठीक है, वो आपने देखनी है। और लाइब्रेरीज होती क्या है ये भी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन आपने एनलिस्ट करनी है कि लाइब्रेरीज python के अंदर होती क्या है और कितनी और कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है। ये मैं इस वजह से आपको बता रहा हूं ताकि आपको हेड्स अप मिले कि हमने क्या करना है आगे, राइट जी। जी, if you have any question you can write down in the chat. बाकी जो लोग पीसी से ऑनलाइन नहीं है, बेशक उनके पास आईपैड है, मोबाइल बहुत महंगा है, आईफोन सोलह भी आ गया ना ਤੁਹਾਡੇ को जो अभी तक लॉन्च नहीं हुआ है, डजंट वर्क। python की कोडिंग पीसी के बगैर नहीं होनी। हाँ, मैकबुक है, लिनक्स है, विंडोज है, हम उसका जुगाड़ लगा सकते हैं, लेकिन python की ये प्रोग्रामिंग या ये कोर्स उनके बगैर नहीं होना। एक और मैं यहाँ पे आपको तनबीह दे दूं दोबारा से, अगर किसी की विंडोज सेवन है ना, तुसी बहुत पीछे हो, तुसी को सदी पीछे हो एक, आई एम जस्ट किडिंग, आप बहुत पीछे हैं, तो सेवन को डिलीट करवा के किसी दोस्त से या खुद कोशिश करें विंडो टेन इंस्टॉल करें।
विंडो टेन इंस्टॉल करें सिक्सटी फोर बिट, उसके ऊपर ये सारा कुछ रन करेगा। आने वाले कोर्स के जितने भी दिन हैं हमारे सैंतीस दिन रह गए आज के बाद, तो उस वजह से please write down these things. और अगर आपने अभी तक यूट्यूब की इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर दें, इससे क्या होता है ज्यादा लोग हमारे इस कोर्स को देख पाएंगे।